Hello friend, welcome back to technical Adhikari YouTube channel. Friend, जब भी हम YouTube पे कोई सॉन्ग सुनते हैं या फिर कोई वीडियोस देखते हैं, पर जब हम YouTube को बंद कर देते हैं तो जो साथ में वो म्यूजिक भी बंद हो जाता है। फ्रेंड्स, आप साइड में देख रहे होंगे, अगर मैं YouTube पे कोई भी सॉन्ग सुनना चाहता हूँ, कोई नया पुराना, तो जब मैं उस सॉन्ग को सुनता हूँ पर मुझे कोई काम आ जाता है, मैं YouTube को बंद कर देता हूँ और मुझे साइड बाई साइड कोई और काम करना, पर वो सॉन्ग भी बंद हो जाता है। पर फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसे ट्रिक बताने वाला हूँ, बहुत सिंपल सी ट्रिक है जिसको अगर आप यूज़ करते हो तो आप YouTube पे जो है सॉन्ग भी सुन सकते हो और background में म्यूजिक चलता रहेगा और साइड बाई साइड आप अपना कोई भी काम कर सकते हो। फ्रेंड्स, आपको कभी ट्रैवलिंग करना होता है, कभी आप गाड़ी चलाते हो, कुछ भी चलाते हो, पर आपको म्यूजिक सुनना होता है YouTube पे। पर YouTube पे म्यूजिक सुनने के लिए क्या करना पड़ता है, हमें उसकी डिस्प्ले हमेशा ऑन रहनी चाहिए। अगर डिस्प्ले ऑफ हो जाती है फ़ोन के तो YouTube भी बंद हो जाता है। तो आज की वीडियो में बताऊँगा कैसे आप, अगर आपके फ़ोन की डिस्प्ले भी बंद हो जाती है उसके बावजूद भी आप YouTube पे कोई भी म्यूजिक इंजॉय कर सकते हो, वो बंद नहीं होगा। एक सिंपल सी ट्रिक है जिसको आपको अप्लाई करना है। फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे है कि अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑन नोटिफिकेशन यहाँ जरूर ऑन कर लें, ताकि आपको ऐसे ही टैक्स से रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, ये जानने के लिए कैसे हम जो background में youtube म्यूजिक भी सुन सकते हैं और साइड बाय साइड अपना काम भी कर सकते हैं, इसके लिए मैं लेके चलता हूँ आपको अपने android फ़ोन का स्क्रीन पर, जहाँ पर एक छोटी सी ट्रिक आपको बताने वाला हूँ। सिर्फ वो अप्लाई करना है आपको, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए।
फ्रेंड्स, जब मैं youtube पे आता हूँ, youtube ओपन करता हूँ, तो यहाँ पे मैं जब कोई म्यूजिक सुनता हूँ फ्रेंड्स, जैसे कि मुझे ये म्यूज़िक सुनना है क्योंकि ये नो कॉपीराइट्स है फ्रेंड्स, इसलिए मैं इस म्यूज़िक को प्ले कर रहा हूँ। जैसे मैं ये म्यूज़िक youtube पे सुनता हूँ तो जब मैं फ्रेंड्स youtube से बाहर आ जाऊँगा, आप यहाँ देख रहे होंगे अब ये सॉन्ग भी यहाँ पे प्ले होना बंद हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, हम कैसे जो है youtube पे विदाउट जो है स्क्रीन ऑन करे हुए म्यूजिक सुन सकते हैं, तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको आ जाना है क्रोम ब्राउज़र पे। आपको कोई भी यहाँ पे ऐप डाउनलोड नहीं करना। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप क्रोम क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेते हो तो यहाँ पे आपको youtube का ऑप्शन जो मिलता है, इसको आपने टैप करना है। जैसे ही youtube ओपन हो जाता है तो फ्रेंड्स ऊपर थ्री डॉट आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ से आप जो है डेस्कटॉप साइड ऑलरेडी मैंने कर रखा है, तो आपको भी डेस्कटॉप साइड करना है। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप यहाँ पे डेस्कटॉप साइड कर लेते हो तो यहाँ पे आपको बहुत सारी म्यूजिक सुनने को देखने को मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं इनको प्ले नहीं कर सकता क्योंकि ये कॉपीराइट स्ट्राइक आ सकता है। तो यहाँ पे मैं एक जो है आ, सर्च करता हूँ N C N C S music. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे मैं सर्च करता हूँ तो यहाँ पे इस वीडियो को जो अभी मैंने अपने youtube पे प्ले किया था, इस वीडियो को आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये प्ले हो चुका है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो यहाँ पे प्ले हो चुका है। अब अगर मैं यहाँ से इसको ऑफ भी कर दूँगा तो background में मेरा ये म्यूजिक चलता रहेगा। तो फ्रेंड्स, अब जैसे ही मैं इस म्यूजिक को आप सुन रहे होगे, आपको वॉइस आ रही होगी। तो जैसे ही मैं youtube से बाहर चले जाता हूँ तो हमें क्या करना है, अपने ये फ़ोन के बार को नीचे करना है और आप यहाँ पे देख रहे होंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे मुझे सिंपल सा बीच वाले ऑप्शन को ओके कर देना है। तो फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पे म्यूजिक सुनाई दे रहा होगा। तो फ्रेंड्स ये ट्रिक आप यूज कर सकते हो जब भी आप ट्रैवल पे हो या कहीं पे भी आप हो, यहाँ पे आप म्यूजिक जो है यूट्यूब पे सुन सकते हो। अब मैं इसे ऑफ़ कर देता हूँ फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स यहाँ पे आप सुन रहे होंगे दोबारा मैंने इसे प्ले कर दिया है। और फ्रेंड्स अगर मैं इसे अपनी स्क्रीन को ऑफ कर देता हूँ, बंद कर देता हूँ, उसके बावजूद भी आप इस म्यूजिक को आ, सुन सकते हो। यहाँ पे यूट्यूब पे क्या होता है, जब भी हम यूट्यूब से सॉन्ग से बाहर आते हैं तो हमारा यूट्यूब बंद हो जाता है। पर यहाँ पे गूगल क्रोम में जाके आप सिंपल सा बाहर आ सकते हो, कोई भी काम कर सकते हो, आप Facebook चला सकते हो, Instagram चला सकते हो और background में ये म्यूजिक यहाँ पे पला प्ले होते रहेगा। और फ्रेंड्स अगर मैं यहाँ पे स्क्रीन बंद कर देता हूँ, क्योंकि ये जो मेरी वीडियो है इसका स्क्रीन रिकॉर्डर बंद हो जाएगा, तो आप यहाँ पे अगर वीडियो बंद भी करते हो, अपने फ़ोन को बंद करते हो स्क्रीन को, तब भी आप इस म्यूजिक को यहाँ पे प्ले कर सकते हो। पर फ्रेंड्स अगर हम यूट्यूब ऐप में ऐसा करते हैं तो आप देख रहे होंगे जैसे मैं स्क्रीन से बाहर चला गया हूँ तो यहाँ पे ये जो सॉन्ग है वो भी प्ले होना बंद हो गया। तो फ्रेंड्स एक इस छोटी सी ट्रिक को आप यूज करके जो है म्यूजिक यूट्यूब पे सुन सकते हो विदाउट अपने फ़ोन के डिस्प्ले को ऑन करते हुए। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ यार आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स, और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके यहाँ पे ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर लीजिए, ताकि आपको ऐसे ही वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल सके।